नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्नातक द्वितीय वर्ष का जो परिणाम आया है उसमें अगर आपका रिजल्ट जो है promoted है या फिर pending है या फिर एब्सेंट दिखा रहा है या फिर आप फेल हो चुके हैं, तो इसके बारे में इस वीडियो में जो है पूरी तरीके से हम चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करने की कोशिश करिएगा, अपने तरफ से आप जो है एक एक लाइक करके जो है इसे आगे बढ़ाते जाइएगा। और मैं आपको बता दूं कि अभी विश्वविद्यालय व कॉलेजेस बंद है, आपको 1 जनवरी तक यानी कि कल तक जो है विश्वविद्यालय व कॉलेज बंद रहेंगे। 2 तारीख से विश्वविद्यालय व कॉलेज जो है पूर्ण रूप से खुलेगा। हालांकि मुझे लगता है कि 1-2 दिन का छुट्टी फिर से कहीं एक्सटेंड ना कर दिया जाए। ऑफिशियल वर्क जो है आपको 2-3 के बाद से स्टार्ट होता हुआ दिखाई दे और जो भी अपडेट होगा हम आपको टाइम टू टाइम बताते रहेंगे। इसलिए चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। आगे का जितना अपडेट है ClickToday यूट्यूब चैनल पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। अभी देखिए, सबसे पहले तो हम शुरुआत करते हैं आज के अखबार के रिपोर्ट से, जो कि आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पे या फिर अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप की स्क्रीन पे देख रहे होंगे। प्रायोगिक परीक्षा का जो है अंक नहीं भेजे जाने पर जो है 10 कॉलेज का रिजल्ट रुका। ये देखिए रिजल्ट कब से बन रहा था और अभी तक के जो है प्रायोगिक परीक्षा का जो है अंक नहीं भेजा गया, जिसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट का रिजल्ट जो है होल्ड पे रख दिया गया है। 10 कॉलेज ने जो है रिमाइंडर भेजने के बावजूद जो है प्रैक्टिकल परीक्षा का जो है नंबर जो है नहीं भेजा, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स को अभी सफ़र करना पड़ रहा है। स्नातक द्वितीय वर्ष का जो परिणाम जारी, 70,000 विद्यार्थी जो है हुए हैं उत्तीर्ण। अब ये आंकड़े जान लेते हैं कि कितने स्टूडेंट जो कि अभी promoted हो चुके हैं, pending में उनका रिजल्ट, और कितने फेल हुए हैं। यहाँ पे देखिए लेफ्ट हैंड साइड में हम पढ़ रहे हैं, बी आर ए बिहार विश्वविद्यालय ने जो शनिवार की देर शाम जो है स्नातक सत्र 2021 से 24 के द्वितीय वर्ष का जो है परिणाम जारी कर दिया है। इस परीक्षा में जो है 70,000 विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए हैं, 17,000 विद्यार्थी का परिणाम promoted हुआ है, यानी 17,000 स्टूडेंट promoted हो चुके हैं और 2301 विद्यार्थी फेल हुए हैं। अब जो फेल हुए स्टूडेंट है वो अब पार्ट 2 के पार्ट 2 में ही रह जाएंगे, वो आगे promoted होके नहीं जाएंगे। इस बात का आप जो है ध्यान रखें। और हमेशा जो पूछते हैं fail student, fail in the sense कि वो 3 सब्जेक्ट में फेल हुए होंगे। अब आपका अगर मान लीजिए ऑनर्स में फेल दिखा रहा है तो उसको आप लेकर के घबराइएगा नहीं। अगर जो स्टूडेंट 3 सब्जेक्ट में फेल हो जाता है वो फेल हो जाता माना जाता है, ठीक है। तो फेल स्टूडेंट का वो रिजल्ट पे लिखा होगा। और अगर ऐसी अगर आपको समस्या है तो नीचे कमेंट करके जो पूछ लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि बहुत लोगों को फेल का भी नहीं समझ में आ पाता है कि रिजल्ट पे आ, कैसे जो है फेल लिखा हुआ है ऑनर्स की वजह से, तो उनको लगता है कि हम अब इसी पार्ट में रह गए, तो ऐसा भी नहीं है। तो जो फेल हुए होंगे उनके रिजल्ट पे रिमार्क में पूरा लिखा होगा, कारण भी पूरा दर्शाया गया होगा। साथ ही जो है 2000 विद्यार्थी का परिणाम जो है होल्ड पर रखा गया है। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर टी के डे ने बताया है कि परिणाम वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। हालांकि आपको जो है ये हमारे कमेंट बॉक्स में जो है इसका लिंक मिल जाएगा। रविवार को जो है सुबह से ही जो विद्यार्थी रोल नंबर की मदद से जो है परिणाम देख सकते हैं। उन्होंने बताया कि शनिवार तक जो 18 कॉलेज ने जो परिणाम नहीं भेजा था प्रायोगिक परीक्षा का, और उसके बाद जो रिमाइंडर उन्होंने लास्ट भेजा था तो आठ कॉलेज ने जो है उनका मतलब रिमाइंडर का एक्शन लेते हुए जो है अंक भेज दिया। ऐसे में जो है उन कॉलेज के जो है करीब 2000 विद्यार्थियों का परिणाम होल्ड पर रखा गया, जिनका अभी तक के परिणाम नहीं आया है। वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया। बाकी जितने भी कॉलेज का जो परिणाम आया और जिनके स्टूडेंट्स का जो है नंबर आना था उनका आया तो रिजल्ट जो है अभी उनको दिख रहा है। संबंधित कॉलेज को कहा गया है कि परिणाम होल्ड के लिए जो है वे स्वयं जिम्मेवार है, यानी जिन भी कॉलेज से जो प्रायोगिक अंक नहीं भेजा गया है तो वो कॉलेज ही जिम्मेवार मानी गई है। विश्वविद्यालय की ओर से जो है कई बार रिमाइंडर देने के बाद भी जो है इन कॉलेज ने जो अंक विश्वविद्यालय को उपलब्ध नहीं कराया है। परीक्षा नियंत्रक ने बताया कि करीब तीन हज़ार विद्यार्थी का जो तृतीय वर्ष का जो परिणाम अटका हुआ था और पेंडिंग था पार्ट टू रिजल्ट नहीं आने की वजह से, अब उनका परिणाम जो है स्वतः सुधार सुधार कर दिया जाएगा। जिन विद्यार्थियों के द्वितीय वर्ष की जो परीक्षा पूर्व में जो है छूट गई थी या पूर्व में जो है उनका परिणाम promoted था, उनका तृतीय वर्ष का जो परिणाम जारी हो गया था, लेकिन द्वितीय वर्ष का परिणाम नहीं जुड़े होने के कारण जो है उनका फाइनल परिणाम पेंडिंग था। अब उनका जो है ऑटोमेटिकली बताया जा रहा है, जैसा कि रिजल्ट जो अपडेट कर दिया जाएगा। हालांकि पेपर में ये सब बातें बताई तो जाती हैं, लेकिन वो ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं हो पाता है। स्टूडेंट को जो है कॉलेज व यूनिवर्सिटी का चक्कर लगाना ही पड़ता है। अब चलिए हम बात करते हैं जो स्टूडेंट जो है promoted हो चुके हैं। promoted स्टूडेंट को आ, क्या करना है? आपको कुछ नहीं करना है। अगर आप promoted हो गए हैं तो आपका जो है एक सब्जेक्ट में प्रमोशन लगा होगा या दो सब्जेक्ट में प्रमोशन लगा होगा कम नंबर आने की वजह से, या तो सब्सिडरी होगा या फिर ऑनर्स पेपर होगा, ठीक है। ऑनर्स में अगर आप किसी एक सब्जेक्ट में भी फेल होते हैं, कम मार्क्स आता है, तो आपको दोनों ऑनर्स पेपर का परीक्षा देना पड़ता है। अभी promoted वाले जो स्टूडेंट है वो अपने पार्ट थ्री के सेशन के साथ तो बने रहेंगे, यानी रेगुलर सेशन के साथ एग्जामिनेशन पार्ट थ्री का देंगे, लेकिन पीछे वाला जो सेशन आ रहा है आपका बाईस से पच्चीस, उनके साथ बैठ करके पार्ट टू का एग्जामिनेशन अपना जो है क्लियर करेंगे, जिसमें उनको प्रमोशन लगा है, ठीक है। ये promoted वालों का बात हो गया। पेंडिंग अगर किसी कारणवश अगर आपका रिजल्ट है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एज वेल एज जो कमेंट बॉक्स में हमने एक लिंक पिन किया है, उसमें दो लिंक आपको दिखेगा, एक रिजल्ट का लिंक दिखेगा, एक Pending Application का लिंक दिखेगा। पेंडिंग जिनका भी रिजल्ट है वो Pending Application देख ले और एक सादे पेपर के ऊपर वो Pending Application का जो है जो पूरा फॉर्मेट हमने बता रखा है वेबसाइट के ऊपर वो देख करके लिख ले। वो लिखने के बाद उसके साथ जो है अपना ऑनलाइन वाला जो आपका मार्कशीट अभी आया है जिसमें पेंडिंग रिजल्ट दिख रहा है वो आप जो है प्रिंट आउट करा के इसके साथ अटैच करेंगे। इसके साथ आप अपना एडमिट कार्ड अटैच करेंगे, इसके साथ आप अपना जो रजिस्ट्रेशन स्लिप अटैच करेंगे। और आपको किस कारण से पेंडिंग बताया जा रहा है, अगर एब्सेंट की वजह से बताया जा रहा है तो इस केस में होता क्या है कि आपको जो है मेमो निकलवाना पड़ता है जिस एग्जामिनेशन सेंटर पे आपने एग्जामिनेशन दिया है, ठीक है। तो वहाँ से मेमो निकलवा करके आपको इसके साथ अटैच करना होगा, कॉलेज से फॉरवर्ड करा करके यूनिवर्सिटी में जमा करना होगा, या फिर यूनिवर्सिटी जैसा गाइड करेगी कि आप कॉलेज में ही जमा करो तो कॉलेज में जमा करना पड़ेगा। हालांकि कई बार जब कॉलेज में जमा करने के लिए बोला जाता है तो कॉलेज आपसे दो हज़ार, पंद्रह सौ, तीन हज़ार रुपये तक चार्ज करती है, बोलती है कि आप पैसा दीजिएगा तभी आपका रिजल्ट हम ठीक करवाएंगे। इस केस में आप क्या करिएगा, बोलिएगा कि आप हमारा एप्लीकेशन यूनिवर्सिटी फॉरवर्ड कराइए, हम खुद ही करवा लेंगे।
अगर आपका रिजल्ट जो है प्रैक्टिकल अंक की वजह से अगर पेंडिंग है तो फिर ये आपके गृह महाविद्यालय में ही प्रैक्टिकल का परीक्षा हुआ था, तो ये आपका कॉलेज ही जिम्मेवार है उसके लिए, तो कॉलेज से आप बात करिएगा, ठीक है। अगर अदरवाइज ऐसे सब्सिडी में एग्जामिनेशन दिया है बट स्टिल आपको एबसेंट कर दिया गया है तो उस केस में आपको मेमो निकलवाना पड़ेगा, अटेंडेंस मेमो और कॉपी मेमो, दो मेमो आपको निकलवाना पड़ता है। इस बात का खासा आप ध्यान रखेंगे। तो ये बात हो गई पेंडिंग वालों के लिए। फेल वाले उसी पार्ट में रह गए जो पार्ट में उन्होंने एग्जामिनेशन दिया है, तो फेल कर गए तो आप पार्ट टू का एग्जामिनेशन दोबारा से देंगे 22 से 25 सेशन के साथ। अब आप अपने रेगुलर सेशन के साथ बने नहीं रहेंगे। तो ये फेल का हो गया। इसके बावजूद आप जो बात करते हैं, जो स्टूडेंट पार्ट थ्री में आ, पास कर चुके हैं और उनका पार्ट टू की वजह से रिजल्ट नहीं आया था, तो विश्वविद्यालय जैसा बता रही कि ऑटोमेटिकली क्लियर कर देगी आपका रिजल्ट। लेकिन अगर आपको जल्दी है कि नहीं मेरा रिजल्ट जल्दी क्लियर हो जाए, तो आपको क्या करना है कि अपना पार्ट टू का जो भी मार्कशीट आपको ऑनलाइन वाला दिख रहा है उसको प्रिंट आउट ले लेना है, और जो आपका पार्ट थ्री वाला मार्कशीट है उसका प्रिंट आउट ले लेना है। एक एप्लीकेशन लिखना है और फॉरवर्ड कराना है यूनिवर्सिटी के लिए, और यूनिवर्सिटी के पार्ट थ्री सेक्शन में जाकर के जमा करिए, या फिर नवीन सर को खोजिए और उनको बोलिए कि सर मेरा पार्ट थ्री का जो है रिजल्ट अब क्लियर हो चुका है, पार्ट टू की वजह से अटका हुआ था, तो वो जो है आपका एप्लीकेशन ले लेंगे और आपका मार्क्स जो है जोड़ दिया जाएगा पार्ट थ्री के मार्कशीट पे। जब फ्रेश मार्कशीट आपका बन के आएगा तो उस उस पर आपका जो है पार्ट टू का फ्रेश मार्क्स दिख रहा होगा। अब कुछ स्टूडेंट का सवाल ये भी है कि हमारा पार्ट टू का जो मार्कशीट दिख रहा है, क्योंकि हम promoted थे, तो सिर्फ उसमें उसी सब्जेक्ट का क्यों दिख रहा है जिस सब्जेक्ट में हम promoted थे। तो देखिए, आपने जिस सब्जेक्ट का एग्जामिनेशन दिया है उसी सब्जेक्ट का मार्क्स दिखेगा, लेकिन जब आपका फ्रेश पार्ट टू का मार्कशीट बन करके आएगा तो उसमें आपका प्रीवियस जितने भी मार्क्स थे सब्सिडरी के, कॉम्पोजिशन सब्जेक्ट के, वो सारे उस पर दर्शाए जाएंगे, ठीक है। ऑनलाइन में सिर्फ उसी सब्जेक्ट का दिखेगा जिस सब्जेक्ट में आप promoted थे, ठीक है। तो ये पूरा जानकारी आपको मैंने दे दिया। स्टिल अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके पूछ ले। एप्लीकेशन का फॉर्मेट वीडियो के description box as well as comment box में जो है पिन किया हुआ है, तो लिंक वहाँ से जा करके देख ले एप्लीकेशन कैसे लिखना है। तो अगर आपके मन में अभी भी कोई शंका हो तो कमेंट करके पूछ लीजिए। आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए चलते हैं, धन्यवाद।